साथियों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Meri Bagiya के एक नए वीडियो में। आज मैं बात करने वाला हूँ सुंदर तथा आकर्षक गुच्छेदार पुष्प एक्जोरा के संदर्भ में। एक्जोरा गुच्छेदार पुष्प वाला सदाबहार पौधा है। इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे वेस्ट इंडियन जैस्मीन, विरुचि, जंगल की लौ, जंगल जेरेनियम इत्यादि। यह एशिया मूल का निवासी है। इससे स्पष्ट है कि यह उष्ण एवं उष्णकटिबंधीय एक झाड़ीदार पौधा है। इसे सूर्य की धूप बहुत पसंद होती है। आप देख सकते हैं इसमें गुच्छों में पुष्प खिले हुए हैं। इसमें ढेर सारे पुष्प गुच्छे में खिलते हैं। इसमें लाल, पीले, सफ़ेद तथा नारंगी पुष्पों के बड़े समूह होते हैं और ये पौधे वर्ष भर पुष्प देते हैं। अब इसकी मृदा की बात करें तो इसे भुरभुरी, उत्तम जल निकासी युक्त अम्लीय मृदा अधिक पसंद होती है। मिट्टी में क्षारीय तत्व की वृद्धि होने पर इसके पत्तियाँ पीले पड़ने लगती हैं, फूल कम आते हैं। अतः मिट्टी के मिश्रण में केचुआ खाद या गोबर की खाद प्रचुर मात्रा में होना चाहिए। पौधरोपण के पश्चात मिट्टी में नमी बनाए रखना इसके उत्तम विकास एवं भरपूर पुष्प पाने का एक अनिवार्य शर्त है। एक्जोरा को इसकी कर्तन लगाकर प्रसारित किया जाता है, नए पौधे बनाए जाते हैं। इसके लिए हम पेंसिल आकार की एक वर्ष पुरानी कर्तन लेना चाहिए। कर्तन लगाने का सर्वोत्तम समय वसंत ऋतु एवं वर्षा ऋतु होती है। जब भी हम कर्तन लेते हैं तो उसकी सारी पत्तियों को हम हटा देते हैं। आठ से दस इंच की कटिंग हम यहाँ पर लेते हैं। यहाँ पर हमने आठ से दस इंच कर्तन लिया हुआ है। चलिए हम इसे लगा कर देखते हैं। अब इसे कुछ दिनों के लिए अर्ध छाया वाले स्थान में रख देना चाहिए। मृदा सूखने पर ही इसमें जल सिंचन करना होता है।
अब बात करते हैं इस पौधे के उत्तम विकास एवं इसमें अधिकाधिक पुष्प आने के लिए हम क्या करें। इसके लिए कुछ आवश्यक कार्य करने होते हैं। पहला तो इसे ऐसे स्थान पर रखना है जहाँ इसको छः से सात घंटे की पर्याप्त धूप मिले। प्रातःकालीन तथा संध्याकालीन धूप उत्तम होती है। मध्याह्न की तेज़ गर्मी से इसको बचाना चाहिए, अन्यथा इसकी पत्तियाँ सूख जाती हैं और जो पुष्प होते हैं झुलस जाते हैं। शीत ऋतु के पश्चात फरवरी के माह में प्रत्येक पंद्रह दिन के अंतराल में आप उर्वरक का प्रयोग कर सकते हैं। केचुआ खाद का प्रयोग उत्तम होता है। साथ ही आप आपके रसोई घर की जो बची हुई सामग्री होती है, उससे आप तरल खाद बनाकर इसके ऊपर छिड़काव कर सकते हैं। इसके पश्चात इसके अनियंत्रित अनचाहे शाखाओं की कटाई छटाई करना आवश्यक है। ऐसा करने से इसमें नए नए शाखाएँ आती हैं और इन शाखाओं में ढेर सारे पुष्प खिलते हैं। इसके पश्चात इन पौधों की मृदा में नमी बनाए रखना आवश्यक है। ऐसा करने से इस पौधे का उत्तम विकास होता है और इसमें ढेर सारे पुष्प खिले रहते हैं और ताज़े बने रहते हैं। अब बात करते हैं इसमें आने वाले सामान्य रोग एवं कीट प्रकोप के बारे में। सामान्यतः इसमें एफिड्स और स्केल आदि कीटों का प्रकोप बढ़ जाता है तो इनको नियंत्रण करने के लिए हम जैविक कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए हम जल में नीम तेल का विलयन तैयार कर इसके ऊपर फुहार देना चाहिए। दूसरी प्रमुख समस्या है पत्तियों का पीलापन। यह मृदा की क्षारीयपन के कारण होती है। मृदा में सूक्ष्म पोषक तत्व, आयरन तथा मैंगनीज की कमी से यह समस्या दिखाई देती है। तो इसका उपचार हम दो तरीकों से कर सकते हैं। पहला, केचुआ खाद का प्रयोग पंद्रह दिनों के अंतराल में करता रहना चाहिए। दूसरा, हम जो हमारे पास जंग लगी कीलें होती हैं, उसको जल में भिगो कर एक दो दिन के लिए छोड़ देना चाहिए और उस जल का सिंचन करने से इसमें आयरन तथा मैंगनीज की कमी दूर हो जाती है और यह समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। इस प्रकार इस पौधे की देख रेख एवं उपचार करने से इस पौधे के सारी शाखाएँ स्वस्थ रहती हैं और उनमें ढेर सारे पुष्प खिलते हैं। साथ ही पत्तियों का रंग और पुष्पों का रंग गहरा चमकदार दिखता है। वीडियो पसंद आया तो अपनी पसंदगी ज़ाहिर कीजिए, अपने मित्रों के साथ इसे साझा करिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबा दीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, नमस्कार।